Hello friends, welcome to Madhavi's kitchen. Chicken का नाम सुनते ही सभी का मुंह में पानी आ जाती है और chicken 65 का तो आप बात ही मत पूछो। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, आज हम अपने किचन में बना लेते हैं एकदम स्पाइसी टेस्टी chicken 65। दोस्तों वीडियो स्टार्ट होने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हमें चिकन में सारे मसाले अच्छी तरह से मिला लेना है। इसके लिए हमें चाहिए मीडियम साइज पीसेस कटा हुआ बोनलेस चिकन। चिकन मैंने यहाँ पर 200 ग्राम ली हूँ। अब हम सारे मसाले वन बाय वन हम डाल लेते हैं। सबसे पहले हमें इसमें दो से ढाई चम्मच दही डाल लेते हैं, आधा चम्मच नमक। नमक और आप मिर्च अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो। दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, ये थोड़ा तीखा है इसलिए मैंने सिर्फ दो ही टीस्पून ली हूँ। आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून भर के अदरक लहसुन पेस्ट, और यहाँ पर मैं ले रही हूँ फूड कलर एक चुटकी भर के रेड कलर मैंने ले रही हूँ। फूड कलर बिल्कुल आपको ऑप्शनल है। एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून मरी की पाउडर यानी काला मिर्च की पाउडर। अब हम इन सारे मसालों चिकन से अच्छी तरह से मिला लेते हैं। हम सारे मसाला दही अच्छे से मिलाने के बाद आपको ऐसा लगेगा थोड़ा सा चिकन में लिक्विड ज़्यादा हो गई है, लेकिन आप कोई बात नहीं, हम बाद में चावल के आटा डालेंगे तब सब ठीक हो जाएगा। अब हम इसमें डालते हैं एक अंडा। हम अंडे को भी डाल के अच्छे से मिक्स करके, और जितना ज़्यादा आप हो सके उतने ज़्यादा आप इसे मैग्नेट कर लीजिए, साइड पर रख लीजिए, उससे आपका chicken 65 का टेस्ट बहुत ही बढ़ती है। अब हम इसे ढक के आधा घंटे से लेके तीन चार घंटे तक आप रख सकते हो। मैंने तो यहाँ पर दो घंटे रखी हूँ। अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा धनिया पत्ता। आप धनिया पत्ता पहले भी डाल सकते हो, मैग्नेट करने से पहले भी, मैं अभी डाल रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून मैदा और दो टेबलस्पून यानी राइस फ्लोर। अभी हम राइस फ्लोर, मैदा, चिकन को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
और मैंने जैसे बताई हूँ, चावल के आटे डालने से जो भी लिक्विड था वो सारे चावल के आटे ने ऑब्ज़र्व कर ले रही है। और फ्लोर को भी अच्छी तरह से चिकन को कोट होते हुए मिक्स कर लीजिए। बस तैयार हो गए हैं। अब हम इसे फ्राई करना बाकी है। चलिए अब हम फ्राई करते हैं। इसे फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर तेल को गरम कर लिया है और हम इसमें अब डालेंगे एक एक चिकन पीस को पकौड़े की तरह ऑयल में डालते जाएंगे। और आप एक बात को बिल्कुल ध्यान में रखिए, आपकी गैस की फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए, वरना आपकी चिकन बाहर से जल जाएगी और अंदर से अच्छे से पकेगी नहीं। इसलिए आप इस बात की ज़रूर ध्यान रखिए। और इसे डालने के बाद आप आधा मिनट तक इसे बिल्कुल भी मत चलाइए और आधा मिनट बाद आप इसे दोनों तरफ से पलटते हुए अच्छी तरह से रेडिश ब्राउन कलर आ जाए तब तक इसे आप फ्राई कर लीजिए। आप देख सकते हो अच्छी सी रेडिश ब्राउन कलर आ गई है। इसे ऐसे फ्राई करने में मुझे सिर्फ तीन से चार मिनट ही लगी है। अब हम इसे ऑयल में से निकाल के एक प्लेट में ले लेते हैं और ऐसे ही सारे चिकन को हम इसे फ्राई करके रख लेते हैं। अब हम तड़का लगा लेते हैं। इसके लिए गैस के ऊपर रखा एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल लेते हैं एक टेबलस्पून ऑयल। ये ऑयल मैंने जो चिकन फ्राई किया है वही ऑयल यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार कटा हुआ मिर्ची, हरा मिर्च, और साथ में डालेंगे ग्रेटेड लहसुन। मैंने एक टेबलस्पून जितना लहसुन को यहाँ ग्रेट करके ली हूँ। अब इन दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारे कड़ी पत्ता। chicken 65 में कड़ी पत्ता, जो क्रिस्पी कड़ी पत्ता आता है वो खाने के टाइम बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए आप ज़रूर कड़ी पत्ता ज़्यादा ही डाल लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे जो फ्राई करके रखा है चिकन, सारे चिकन को हम इसमें डाल लेते हैं। आधा टीस्पून मरी की पाउडर यानी काला मिर्च की पाउडर भी इसमें डाल लेते हैं। अब हम इसे अच्छी सी टॉस कर लेते हैं दो से तीन बार।
बस आधा मिनट इसे हम फ्राई कर लिया है, हो गया अपना chicken 65 तैयार। बस आप सर्व कर लीजिए। गर्मा गर्म एकदम spicy chicken 65 तैयार है। गर्मा गर्म ही इसे सर्व कर लीजिए। और दोस्तों आप ज़रूर ट्राई कीजिए और आपका घर पे कैसे बनी है ये ज़रूर कमेंट में बता दीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, उससे मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और एक टेस्टी रेसिपी के साथ फिर से मिलेंगे। Thank you, thank you for watching.